हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का welcome है मेरे यूट्यूब चैनल पे। Guys please like my video, subscribe my channel and press the bell icon ताकि आपको मेरी अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन इजीली मिलती रहे। फ्रेंड्स, आज आपसे बात करते हैं, अक्सर लोगों को FOR एंड SINCE का यूज़ करने में बड़ी समस्या का सामना करना पड़ता है। अक्सर हमें नहीं पता चलता है कहाँ पे FOR लगेगा और कहाँ पे SINCE, अक्सर हम इसमें पजल हो जाते हैं। तो आज बिल्कुल नॉर्मल शब्दों में आपको FOR एंड SINCE का मतलब बताते हैं, कहाँ पे कैसे यूज़ होता है। पहले हम बात करते हैं FOR की। गाइस, FOR हम वहाँ पे यूज़ करते हैं जहाँ पे हम टाइम की काउंटिंग की बात कर रहे हैं, मतलब कि समय की गणना हो, एक्यूरेट टाइम ना हो। जैसे मैं कह रहा हूँ कि दो दिन, चार दिन, दो घंटे, पाँच घंटे, दस साल, बीस साल, वहाँ पे हम FOR यूज़ करते हैं। जैसे मैं कहता हूँ कि मैं दिल्ली में दस साल से रह रहा हूँ, तो आएगा I have been living in Delhi for ten years. Okay, अगर मैं कहता हूँ कि मैं कई सालों से गाड़ी चला रहा हूँ, देखिए कई सालों से मतलब काउंटिंग है टाइम की, कोई एक्यूरेट टाइम तो हमने नहीं बताया, काउंटिंग है टाइम की, ठीक है, तो वहाँ पे आएगा I have been driving car for many years. फिर मैं बात करता हूँ कि मैंने फलानी कंपनी में ए बी सी कुछ भी सच एंड सच, कि मैंने ए बी सी कंपनी में दो साल काम किया। अब देखिए काउंटिंग है टाइम की, दो साल की गणना है, मैंने दो साल फलानी कंपनी में काम किया, तो आएगा I worked in A B C company for two years. अब गाइज आपसे बात करते हैं SINCE की। देखिए SINCE हम वहां पे यूज करते हैं जहां पे हम स्टार्टिंग पॉइंट की बात करें, टाइम का स्टार्टिंग आपको पता हो, या फिर नॉर्मल शब्दों में कहूँ कि जहाँ पे आपको एक्यूरेट पता हो कि वो चीज़ कब शुरू हुई है। अब जैसे मैं कहता हूँ कि मैं तुम्हारी सुबह से वेट कर रहा हूँ, तो वहाँ पे SINCE आएगा। कई बार दुकानों के बाहर बोर्ड लिखा होता है, लिखा होता है कि सच एंड सच हट्टी या फिर ए बी सी शॉप कुछ भी, और लिखा होता है कि SINCE उन्नीस सौ इक्यानवे, since nineteen eighty, since nineteen seventy, ऐसा कुछ लिखा होता है, ठीक है। तो SINCE हम वहाँ पे यूज़ करते हैं जहाँ पे हमें पर्टिकुलर टाइम पता हो कि कब ये चीज़ शुरू हुई है। जैसे कि मैं दिल्ली में अगर तो कह रहा था कि दस साल से रह रहा हूँ, वो एक काउंटिंग है, I have been living in Delhi for ten years. पर अगर मैं कहता हूँ कि मैं दिल्ली में दो हज़ार दस से रह रहा हूँ, देखिए दो हज़ार दस मुझे पता चल गया कि दिल्ली में आपने रहना शुरू किया था किया था दो हज़ार दस में, मतलब कि टाइम की काउंटिंग है, तो आएगा I have been living in Delhi since two thousand ten. अब मैं कहता हूँ कि मैं सुबह से गाड़ी चला रहा हूँ, देखिए पता लग गया कि सुबह टाइम काम शुरू होता है सुबह, पता लग गया पर्टिकुलर टाइम है, ठीक है, काउंटिंग नहीं है, तो आएगा I have been driving car since morning. अब जैसे मैं कहता हूँ कि मैं सुबह दस बजे या फिर मैं दस बजे से पढ़ रहा हूँ, मैं दस बजे से पढ़ रहा हूँ, पता है मुझे कि ये काउंटिंग नहीं है इसमें टाइम की, पर्टिकुलर टाइम है कि मैंने दस बजे पढ़ना शुरू कर दिया था, तो आ जाएगा I have been studying Since ten o'clock. So guys, hope आपको for and since का यूज़ समझ में आया होगा। गाइस, इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको छोटी सी क्विज देता हूँ, उसका स्क्रीनशॉट लीजिए और स्क्रीनशॉट लेके खुद करने की कोशिश कीजिए और मुझे comment box में बताना प्लीज़, अच्छा लगेगा मुझे भी। So guys, thank you, like my video, subscribe my channel and press the bell icon ताकि आपको अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन ईजिली मिलती रहे। Thank you guys.